फाइनली गाइस ये आ गया है हमारे पास वीवो का V20 Pro smartphone का बॉक्स, जिसमें फर्स्टली हम यहाँ पर एक क्विक unboxing को एक्सपीरियंस करेंगे। इसके साथ साथ यहाँ पर डिस्कस करेंगे इसके स्पेक्स और फीचर्स को, उसके बाद डिस्कस करेंगे यहाँ पर इंडियन प्राइस के बारे में, इसके बाद बात करेंगे इसके नेगेटिव और पॉजिटिव पॉइंट्स के बारे में कि इसको आपको परचेस करना चाहिए नहीं करना चाहिए। तो इस वीडियो को एंड तक देखते रहिए। Hey guys, I am Rishi Sengar, this is youtuber X. जल्दी से वीडियो को शुरू करते हैं, आशा करता हूं आपके लिए वीडियो पसंद आएगी। देखिए गाइस, ये आ जाता है हमारे पास Vivo V20 Pro smartphone का बॉक्स, जो कि लगभग सिमिलर देखने को मिलता है वीवो के V20 और V20 SE के बॉक्सेस से। इसके साथ साथ यहाँ पर फ्रंट में आप देख सकते हो V20 Pro, इसके अलावा यहाँ पर नीचे 5G को मेंशन किया गया है क्योंकि ये वीवो की तरफ से आने वाला 5G handset है, जो कि यहाँ पर सेकेंड ऑफ दिसंबर को लॉन्च किया गया है और कुछ टाइम बाद हम यहाँ पर अपनी क्विक unboxing को एक्सपीरियंस कर रहे हैं। तो एक्सपीरियंस करने के लिए यहाँ पर हमें बॉक्स को अनबॉक्स करना होगा और अनबॉक्स करते साथ मैं आपसे कहना चाहूंगा कि अगर आप यहाँ पर कलर, स्पेक्स वगैरह को जानना चाहते हो तो आप यहाँ पर जो इसके बैक में इंफॉर्मेशन दी हुई है उसको पॉज करके रीड कर सकते हो। इसके साथ जैसे ही आप बॉक्स के लिड को ओपन करते हो तो ओपन करते साथ फर्स्टली आपके लिए रखा मिलता है एक सेक्शन जिस पर V20 Pro को मेंशन किया गया है, जिस सेक्शन के अंदर आपके लिए यहाँ पर एक protective case, SIM ejector tool, warranty card, documentation और USB-C type की केबल देखने को मिलती है। इसके साथ साथ यहाँ पर आपके लिए मिडनाइट जैज कलर में हैंडसेट देखने को मिलेगा। इसके नीचे आपके लिए यहाँ पर वीवो की तरफ से फ्लैश चार्ज 2.0 देखने को मिलता है, जिसमें आपके लिए 33 वॉट का मैक्स आउटपुट देखने को मिलेगा। इसके साथ साथ यहाँ पर थोड़ा सा चेंज है Earphones में, क्योंकि Earphones आते हैं थ्री एंड हाफ एमएम के पोर्ट के साथ में और यहाँ पर आपके लिए हैंडसेट में three and half M M jack का सपोर्ट देखने को नहीं मिलता है। तो उस प्रॉब्लम को यहाँ पर सॉल्व करने के लिए वीवो ने यहाँ पर मेंशन किए हैं USB-C type to three and half M M jack वाला डोंगल, जिसको आप कनेक्ट करके इन Earphones को अपने स्मार्टफोन के साथ यूज में ले पाओगे। वीवो चाहता तो यहाँ पर USB-C type वाला ईयरफोन भी दे सकता था, बट वीवो ने ये वाला ईयरफोन बॉक्स में दिया है, जिसको आप अपने लैपटॉप या किसी अदर स्मार्टफोन से भी कनेक्ट कर पाओगे। इसके अलावा बॉक्स कंटेंट में और कुछ भी नहीं है। अब डिस्कस करते हैं हम यहाँ पर स्मार्टफोन के बारे में। जल्दी से अब इसके रैप को हटाते हैं और डिस्कस करते हैं यहाँ पर डिजाइन एंड डिस्प्ले के बारे में। जैसे हमने रैप को हटाया, बूट किया इसी स्मार्टफोन को, फ्रंट में एंड्रॉइड के साथ साथ यहाँ पर 5G को भी मेंशन किया गया है जब ये स्मार्टफोन बूट होता है। बैक में डिस्कस करते हैं तो यहाँ पर आप ट्रिपल रियर कैमरा का एक बम्प देख रहे होगे, जिसके नीचे आपके लिए यहाँ पर डुअल टोन का डुअल एलईडी फ्लैश देखने को मिलता है। इसके साथ साथ अगर मैं डिस्कस करता हूं बैक पैनल के बारे में, जो कि यहाँ पर ग्लास का देखने को मिलता है। यहाँ पर जो आपके लिए मिडनाइट जैज कलर आता है उसमें यहाँ पर बहुत ज्यादा प्रीमियमनेस देखने को मिलती है और यहाँ पर आपके लिए एक ऑप्शन सनसेट मेलोडी कलर का भी देखने को मिल जाता है। इसके साथ साथ यहाँ पर नीचे की साइड आपके लिए वीवो की ब्रांडिंग देखने को मिलती है और अगर मैं बॉटम में बात करता हूं तो यहाँ पर आपके लिए SIM tray, mic, USB C type का पोर्ट और स्पीकर ग्रिल देखने को मिलती है। इसके साथ साथ राइट हैंड साइड में आपके लिए पावर बटन, इसके अलावा यहां पर ही आपको वॉल्यूम स्विच देखने को मिलेंगे। ऊपर की साइड आपके लिए सेकेंडरी माइक देखने को मिलेगा और लेफ्ट हैंड साइड में आपके लिए कुछ भी देखने को नहीं मिलेगा।
इसके साथ साथ फ्रंट में आपके लिए 6.4 इंच की फुल एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिलती है, जिसमें आपके लिए HDR10 का सपोर्ट देखने को मिलेगा। इसके अलावा बिना किसी देरी के अगर मैं डिस्कस करता हूं सॉफ्टवेयर एंड हार्डवेयर के बारे में, तो यहां पर इस स्मार्टफोन में आपके लिए फन टच OS 11 का सपोर्ट मिलता है, जो कि यहां पर बेस्ड है एंड्रॉइड 10 पर, जो कि यहाँ पर अपग्रेडेबल है एंड्रॉइड 11 पर। इसके साथ साथ यहाँ पर चिपसेट देखने को मिलता है Qualcomm Snapdragon 765G, जो कि एक 5G chipset है। इसके साथ साथ यहाँ पर ये 7 नैनोमीटर की टेक्नोलॉजी पर बेस्ड है। इसके अलावा इस चिपसेट के साथ आपके लिए एड्रीनो 620 का जीपीयू देखने को मिलेगा और यहाँ पर आपके लिए 8 जीबी ऑफ रैम देखने को मिलेगी, जिसके साथ साथ आपके लिए यहाँ पर 128 जीबी ऑफ स्टोरेज ऑप्शन मिलेगा। यहाँ पर आपके लिए एक ही वेरिएंट आता है, यहाँ पर आपके लिए कार्ड लगाने का ऑप्शन नहीं मिलेगा। इसके अलावा अगर मैं डिस्कस करूंगा यहां पर कैमरा के बारे में, तो कैमरा के बेसिस पर आपके लिए ट्रिपल रियर कैमरा तो मिलते ही है, बट अगर मैं डिस्कस करता हूं सेंसर के बारे में तो 64 मेगापिक्सल का प्राइमरी लेंस आता है, जिसमें आपके लिए f1.9 का एपर्चर मिलता है, जो कि एक वाइड एंगल लेंस है। इसके साथ साथ सेकेंडरी कैमरा आता है आपके लिए 8 मेगापिक्सल का ultra wide angle lens f2.2 aperture के साथ, और थर्ड कैमरा आता है 2 मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसिंग लेंस। यहाँ पर आपके लिए 4K 60 FPS तक की वीडियो रिकॉर्डिंग का सपोर्ट देखने को मिलता है। सारे ही कैमरा मोड्स आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे, नाइट मोड वगैरह। इसके साथ साथ फ्रंट में आपके लिए डुअल सेल्फी कैमरा देखने को मिलता है 44 मेगापिक्सल का f2 aperture के साथ वाइड एंगल लेंस, और सेकेंडरी कैमरा आपके लिए आता है 8 मेगापिक्सल का एक अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस, जिसमें आपके लिए f2.3 का एपर्चर मिलता है। यहाँ पर बहुत सारे कैमरा शॉट्स आप देख सकते हो। इसके साथ साथ ज्यादा कैमरा शॉट्स और वीडियो सैंपल्स के लिए आप यहाँ पर डिटेल्ड कैमरा Review को चेक कर सकते हो, जो कि मैं जल्दी जल्दी चैनल पर अपलोड कर दूंगा। यहाँ पर भी आप सेल्फी कैमरा से 4K 30 FPS तक वीडियो को रिकॉर्ड कर पाओगे। इसके अलावा बिना किसी देरी के अगर मैं डिस्कस करता हूं फिंगरप्रिंट और फेस लॉक के बारे में, जो कि इसमें सिक्योरिटी लेवल पर ऑप्शंस आपको देखने को मिलते हैं, तो आप देख सकते हो जैसे ही हमने फिंगर को टैप किया यहाँ पर डिस्प्ले पर, क्योंकि आपके लिए इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट रीडर मिलता है, तो इसने इंस्टेंटली स्मार्टफोन को अनलॉक कर दिया। ज्यादा टाइम नहीं ले रहा है। इसकी जो सिक्योरिटी लेवल पर ये जो दो ऑप्शंस हैं, ये दोनों ही यहाँ पर बहुत बेहतर रिस्पॉन्स दे रहे हैं। इसके साथ साथ यही आप कमेंट करके बताएं कि आपके लिए इसके स्पेक्स और फीचर्स कैसे लगे। मेरे हिसाब से पर्सनली मैं सजेस्ट करूंगा इस स्मार्टफोन के लिए, क्योंकि मुझे वीवो का फर्स्ट ऐसा स्मार्टफोन है जो कि मुझे प्राइस के हिसाब से बहुत बेस्ट लगा, क्योंकि इसके जो फीचर्स, स्पेक्स, डिजाइन, डिस्प्ले का जो कॉम्बिनेशन है वो यहाँ पर इस स्मार्टफोन को बेहतर बनाता है। प्लीज आप अपना फीडबैक देना ना भूलें कमेंट सेक्शन में। फाइनली गाइस, जिस तरह से आपने देखा यहाँ पर वीवो के V20 Pro smartphone की unboxing, इसके साथ साथ हमने फीचर्स और स्पेक्स के बारे में भी डिस्कस किया। यहाँ पर फीचर्स और स्पेक्स को देखकर ही आपको समझ आ गया होगा कि वीवो ने फर्स्ट टाइम कुछ ऐसा काम किया है जहां पर कोई और स्मार्टफोन इसको टक्कर नहीं दे सकता। क्योंकि अगर मैं डिस्कस करता हूं तो वीवो के जो पिलर्स थे यहाँ पर कैमरा के बेसिस पर या डिजाइन और डिस्प्ले के बेसिस पर, वो हमेशा से ही टॉप थे। इसके साथ साथ बॉक्स कंटेंट वगैरह में भी वीवो हमेशा से आगे रहा कि वीवो ने अपनी ब्रांडिंग और इसकी मार्केटिंग के लिए इतने बेहतर बॉक्स कंटेंट पहले से ऑफर किए कि जो बंदा इसको परचेस करे इससे अट्रैक्ट हो जाए। फिर उसके बाद एक ऐसा टाइम आया जहां पर वीवो ने स्नैपड्रैगन के प्रोसेसर को इंट्रोड्यूस करना चालू कर दिया, तो वीवो ने थोड़ा सा और अच्छा एक कदम आगे बढ़ाया। बट यहां पर अगर हम इस स्मार्टफोन को फोकस करते हैं तो वहां पर वीवो ने यहां पर लेटेस्ट चिपसेट इस स्मार्टफोन में दिया है, जो कि इसी की प्राइस रेंज के हिसाब से स्मार्टफोन्स में देखने को मिलता है। यहां पर जो वन प्लस नॉर्ड में चिपसेट आता है क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 765G, वही चिपसेट आपके लिए इस स्मार्टफोन में मिलता है। इसी बेसिस पर यह स्मार्टफोन को मैं रिकमेंड कर सकता हूं आप सभी के लिए। हाँ, यहां पर एक नेगेटिव पॉइंट इसकी प्राइस को लेकर आ सकता है कि हाँ, ये भी हो सकता है कि इसमें बॉक्स कंटेंट आपको प्रॉपर मिलते हैं तो ये थोड़ा सा एक्सपेंसिव है। बट यहां पर अगर ये 27,000 के अप्रॉक्स आता है, जिस बेसिस पर इसकी जो एक्चुअल प्राइस है वो है यहाँ पर 29,900 रुपीज। अगर आप ऑफलाइन मार्केट में देखते हो तो वहां पर हो सकता है कि एक डेढ़ हजार और ऑफ देखने को मिल जाए वीवो के स्मार्टफोन पर। ओवरऑल मैंने यहां पर अभी कैमरा को एक्सपीरियंस नहीं किया डिटेल्ड बेसिस पर, तो इस वजह से मैं कैमरा के बारे में ज्यादा आपसे डिस्कशन नहीं कर पा रहा हूं। बट V20 का जो कैमरा था वो मुझे ओके ओके लगा उसकी प्राइस के हिसाब से। अब देखते हैं V20 Pro का कैमरा कैसा होने वाला है, जो कि आपके लिए डिटेल्ड इसके कैमरा Review में इसकी कैमरा क्वालिटी देखने को मिल जाएगी, वीडियो क्वालिटी देखने को मिल जाएगी। इसके अलावा अगर मैं आपसे डिस्कस करता हूं तो अपकमिंग डेज में वन प्लस नॉर्ड को हम इससे कंपेयर भी करेंगे। वैसे मेरे को नहीं लग रहा कि यहां पर ज्यादा डिफरेंस होगा, इस बेसिस पर वो कंपेरिजन अगर ला पाऊंगा तो कोशिश पूरी करूंगा। तो इस वजह से यहां पर नीचे दिए गए रेड बटन को हिट कर दें। यही पूरी स्टोरी थी यहां पर वीवो के V20 Pro smartphone की। वेट करें यहां पर इसके कैमरा Review का, कंपैरिजन वीडियो का, और आशा करता हूं कि आपके लिए यह वीडियो पसंद आई होगी। स्मार्टफोन से रिलेटेड वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, स्मार्टफोन से रिलेटेड एडवाइस के लिए Instagram पर फॉलो करें। इसके साथ साथ like the video, comment below and subscribe my channel. Thank you for watching guys. आगे मिलते हैं किसी नए वीडियो में।